नमस्कार आप देख रहे हैं C.I.B. इंडिया नियोस शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला तुमाज गुस्से में है देश में मूर्तियों पर हो रहे हमले रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं यूपी में बाबा साहभ अंबेटकर की मूर्तियों को लगातार निशाना बनाया जा रहा है अलिया मामला बलिय जन्पत के नगरा थाना छेत के ठेकवारी गाउका है जहां आराजक तत्वों ने रात के अंधेरे में अंबेटकर की प्रतिमा को छेतिकरस कर दिया दरासल सम्विधान को पकड़े हुए अंबेटकर जिस दूसरे हाग के उंगली से आगे बढ़ने का संदेश दे रहे हैं उसी उंगली को आराजक तत्वों ने तोड़ दिया आरी राम कहा करन वले हैं देख वारी यहां पर बात उनकी कल सुबह बात उनकी बच्चे आये और देखे बोले हम लो आकर देखे उसके बाद में बात उनके आपर पुलिस भी आ गई जिला से भी लोग आ गई बटपा के नेता लोग भी और सीओ साब भी आ गई समाज के लिए अंबेटकर मूर्ती उस पत पर दशक की है जिसने उन्हें समाज में आगे बढ़ने की प्रेड़ना दी अंबेटकर की मूर्ती तोड़े जाने की खबर से हर कोई आकरुश्चित हो गया और देखते ही देखते दली समाज और नेताओं की भीर उमर पड़ी आराजक तत्तों ने अंबेटकर प्रत्मा के सर पर भी वार कर उसे नुकसान पहुचाने की कुश्चिश की अलाकि घटना के सुचरा मिलते ही मौके पर पहुची पुलिस ने मूर्ती की मरम्मत कर ठीक करने के आशवासन के बाद गुसाई भीर शान्त हो गी बलिया भी महस दो महिने के अंदर मूर्ती तोड़े जाने की ये दूसरी घटना है चन्द दिनों पहले एक हनुमान जी की मूर्ती को भी तोड़ा गया था ऐसे में देश में लगातार मूर्ती ये हमलों को रोकने में नाकाम साबित हो रहा है और उसे रोकनी की कोशशें नाकाफी साबित हो रही है केंदर और यूपी की सरकार के लिए ऐसे मामले बड़ी चौनती थाबित हो रहे हैं हलाकि मौके पर पुलिस ने पहुँचकर मामले को किसी तरह से शांत कराया और मूर्ती को आनन फार्मन में मरम्मत कराया ग्रामीडों की तहरीर पर अग्यात लोग के किब्रुद कारवाई करने का आश्वरसन भी दिया गया है मौके पर अभी हाला सामाने है पुलिस अधिकारियों ने कहा कि ग्रामीडों के तहरीर पर अग्यात अभ्यूक्त के खिलाप मुकदमा दर्च किया गया है और साथ ही जाच भी चल रही है